चारों तरफ मातम पसरा हुआ है चाहे अस्पताल हो या फिर घर लोगों की आखें नम हैं क्योंकि यहां एक साथ ही एक ही परिवार के चार लोगों की एक सड़क हाथसे में मौत हो गई है हाथसा उस वक्त हुआ जब रेद भरा एक ट्रक अचानक पलट गया इस हाथसे में सड़क किनारे सो रहे एक परिवार के पांच लोग दब गए हाला कि स्थानी लोगों ने एक बच्ची को बचा लिया लेकिन उस बच्ची की हालत भी कंभीर है मरने वाला परिवार घुमकर जादिका था हाथसे की वजह के पीछे प्रशासनिक लापनवाही भी उजागर हुई है बताये जा रहा है कि जिस जगह पर हाथसा हुआ उस जगह पर टेलिफोन लाइन के लिए खुदाई हुई थी उसी गड़े में ट्रक फर्स कर बेकाबू हो गया कि अब जगड़े में प्रापर ली नहीं थी और जैसे ही ट्रक का पहिया उस फिलिंग के उपर आया तो फिलिंग दसक गई और दसकने से इसका बैलन्स बिगळा और ट्रक फल्टा है कितने लोगों की पुष्ट होई परेवार में पाच लोग सो रहे हैं दो मेलाए एक पुरोसा दो बच्ची दो मेलाए एक पुरोसा एक बच्ची की तमत हो गया है फिलहाल गायल बच्ची को इलाज के लिए टीकमगड रेफर कर दिया गया है लेकिन इस घटना से साफ है कि टेलिफोन का तार बिछाने के लिए अगर गड़ा खोद कर खुला नहीं छोड़ा गया होता तो शायद आज एक हस्ता खेलता परिवार ना उजड़ता टीकमगड से सुधीर कुमार जैन की रिपोर्ट